हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आपके लिए लेकर आया हूं Tarot with Krishna में आज weekly horoscope यानी साप्ताहिक राशिफल, और आज कवर करूंगा 14 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी तक का दिन आपका कैसा रहने वाला है, दिन प्रतिदिन क्या रहेगा, इसी पर आज की पूरी Tarot रीडिंग बेस्ड है। हर बार की तरह इस बार भी सभी राशियों के लिए टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी पोस्ट किया गया है। अपनी राशि की रीडिंग को डायरेक्टली देखने के लिए टाइम स्टैम्प पर क्लिक करिए, पूरा वीडियो आपके लिए फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप सीधे अपनी राशि की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। जो लोग आज पहली बार मुझसे जुड़े हैं उन सबका स्वागत करूंगा Astroguru चैनल पर। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस कर देते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर जानी शुरू हो जाती है। और मेरे पुराने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बार बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं, तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है आप इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल रीडिंग सेशन चाहिए। ये व्हाट्सएप नंबर है, आपको इस पर कॉल बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ मैसेज करिए। सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीममेट आपको प्रोवाइड करा देगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के राशिफल को। पहली राशि लेते हैं Aries मेष राशि। मेष राशि आपके लिए 14 फरवरी का दिन, देखिए एक तरह से दिन आपके नियंत्रण में तो रहेगा, लेकिन इस दिन की जो ऊर्जा है, इस दिन की जो आक्रामकता है, उसे संभालना भी आपका काम है। दिन आपके फेवर में है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इस दिन की एनर्जी को अगर आप मैनेज नहीं कर पाएंगे तो वो हासिल नहीं कर पाएंगे जो आप हासिल करना चाहते हैं। इसलिए इस पूरे दिन को अपने फेवर में बनाए रखने के लिए, कई बार क्या होता है कि दिन अच्छा तो है, आपके फेवर में तो है, लेकिन दिन किसी और चीज़ पर सपोर्ट कर रहा है और आप कुछ और चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको अपने फोकस को थोड़ा सा डाइवर्ट भी करना होगा या अपने फोकस को कंटिन्यू रखना होगा और अपने आप को उस एनर्जी को यूज़ करने के लिए प्रिपेयर करना होगा। इस तरह से करेंगे तो चीज़ें आपके पक्ष में भी रहेंगी। और रिलेशनशिप के मामलों में ये दिन 50% आपको सपोर्ट करता हुआ दिख रहा है। 15 फरवरी का जो दिन है ये अच्छा दिन है। इस दिन देखिए सिचुएशन इस तरह की हो सकती है कि इस दिन आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, थोड़ा कैजुअल रहने का मौका मिल जाए आपको। अगर कैजुअल रहने का मौका मिलता है तो अपने फ्यूचर प्लान्स पर थोड़ा समय निकालना आपके लिए ज़रूरी होगा। आप अपने परिवार के प्रति या अपने प्रति अपने कर्तव्यों का निर्वहन कैसे करेंगे, अपने ड्यूटीज़ को कैसे कंप्लीट करेंगे, पूरा करेंगे, फुलफिल करेंगे, इसके बारे में प्लानिंग करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। व्यापारिक उन्नति इस दिन दिखती है। इकोनॉमिकल और फाइनेंशियल ग्रोथ भी इस दिन नजर आती है। रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया बना हुआ है। 16 फरवरी का जो दिन है ये बुरा दिन तो नहीं है, लेकिन अगर इस दिन आप संबंधों में ईगो को बीच में लाएंगे तो ईगो क्लैशेस बुरी तरह से होंगे, इसलिए थोड़ा सावधान रहें। अदरवाइज ये दिन बढ़िया है, कोई नुकसानदेह नहीं है। टारगेट्स को अचीव कर सकते हैं, नए काम को शुरू कर सकते हैं। और इस दिन ईश्वर के प्रति रुझान में आपकी वृद्धि होगी, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी लेवल आपका हाई रहेगा। सत्रह फरवरी का जो दिन है ये थोड़ा बुरा हो सकता है। अगर आप किसी आर्गुमेंट या झगड़े में जानबूझकर खुद को इन्वॉल्व कर ले जाते हैं तो वो नहीं करना है, इसका ध्यान रखें। और अगर कोई ऐसा मामला आता है जहां पर स्ट्रगल बहुत ज़्यादा हो गया, संघर्ष बहुत बुरी तरह से चलने शुरू हो गए, तो वहां पीछे नहीं हटना है, क्योंकि अंततः जीत आपकी होगी। लेकिन अगर पीछे हट गए तो मामला ख़त्म। अदरवाइज रिलेशनशिप के मामले में दिन सपोर्ट नहीं कर रहा, थोड़ा संभाल करके इस्तेमाल करें। बिल्कुल इसी तरह से 18 तारीख भी है, ये भी रिलेशनशिप के मामले में थोड़ा संभाल कर इस्तेमाल करने के लिए चेतावनी देता है। लेकिन इस दिन संघर्षों की बजाय थोड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना करना पड़ सकता है। और अगर फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना करना पड़े तो सीधी सीधी बात समझिए कि वो क्राइसिस बहुत बड़ी और बहुत देर तक नहीं चलने वाली है, इसलिए खुद को पैनिक होने से बचा करके रखना है। अनायास पैसों के खर्च को रोकने की ज़रूरत भी पड़ेगी। कुछ मामले ऐसे भी हो सकते हैं जहां आपका पैसा आपके काम ना आए और आप पैसों के होते हुए भी अपनी समस्या को ना सुलझा पाएँ, तो उस मामले में शांत बने रहें, ज़्यादा बेहतर होगा। परिवार को लेकर के, संबंधों को लेकर के थोड़ा चूजी होना और थोड़ा कॉन्शियस होना आपको बहुत हेल्प करेगा। 19 फरवरी का जो दिन है ये संघर्षों में सफलता दिखाता है, तो हार नहीं माननी है और शुरुआत में ही अपने आप को पीछे हटने से बचाना है। अगर आप आगे बढ़ने के लिए तत्परता दिखाते हैं तो ये दिन आपको बहुत सपोर्ट करने वाला है। इस दिन आप जिस काम को हाथ में लेंगे उस काम में सफलता आपकी सुनिश्चित है, उसे कोई रोक नहीं सकता। लेकिन रिलेशनशिप के मामले में अगर आप वर्चस्व बनाने की कोशिश करेंगे तो ही क्लैशेस होंगे, अदरवाइज कोई क्लैश नहीं हो रहा। 20 फरवरी का जो दिन है ये नई उम्मीदों, नई आशाओं को पुनः पुनर्जीवित करने वाला दिन है, पुनः लेकर के आता है, नए काम की शुरुआत दिखाता है, सफलता दिखाता है, टारगेटेड सफलता भी दिखाता है, यानी कोई अगर आपका काम आपने टारगेट कर रखा है तो उसमें आपकी सफलता सुनिश्चित दिखाता है। रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया। कुल मिलाकर 20 तारीख सब कुछ अच्छा और आपके फेवर में रहेगा। तो Aries, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी तक का। दूसरी राशि लेते हैं वृषभ यानी Taurus. वृषभ राशि 14 फरवरी का जो दिन आपके लिए है, देखिए बहुत सीधा साधा दिन तो नहीं रहेगा, थोड़ी मुश्किलें लेकर आएगा, लेकिन वे मुश्किलें दो तरह की हो सकती हैं। एक जानी पहचानी हास्यास्पद मुश्किलें और दूसरी सचमुच की परेशानी वाली मुश्किलें। दोनों में ही जीत आपकी पक्की है, लेकिन दोनों में ही हार नहीं मानना है और दोनों को ही बहुत ज़्यादा अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, तभी आपकी जीत पक्की है। इन चीज़ों के अलावा अगर आप समाज में अपने प्रतिष्ठा वगैरह के लिए कुछ काम कर रहे थे तो वहाँ पर आपको सजग रहने की ज़रूरत है। पॉलिटिकल मामलों में आपको नुकसान होने की संभावना है, इसलिए अगर आप राजनीति से जुड़े हुए हैं तो थोड़ा सा सतर्क रहें। आपके विरुद्ध मजाक मजाक में एक बड़ा षड्यंत्र आपके सामने ही रचा जा सकता है। <laughs> अदरवाइज में बिजनेस के मामलों में थोड़ा सा क्रिटिकल सिचुएशन बन सकती है जहां आप डिसीजन लेने में थोड़ा पिछड़ जाएं। घरेलू मामलों में आपकी बातों को गलत समझा जा सकता है। तो इतनी सारी चीज़ें होंगी तो जाहिर है रिलेशनशिप में ये दिन पूरा सपोर्ट नहीं करेगा। अप्रॉक्सीमेटली 30 से 40% का सपोर्ट कर रहा है रिलेशनशिप के मामले में, तो थोड़ा सावधान रहिएगा। 15 फरवरी का जो दिन है अपेक्षाकृत बहुत बढ़िया रहेगा। इस दिन आपके यश में वृद्धि होगी। अगर किसी ऐसी चीज़ को आप अचीव करना चाहते थे जो पहले काफ़ी समय से प्रतीक्षित रही है, या आप जिस चीज़ के लिए काफ़ी मेहनत कर रहे थे, तो उस चीज़ में सफलता मिल सकती है। इस चीज़ के चांसेस बन रहे हैं। सिचुएशन आपके फेवर में रहेगी, लेकिन उस सिचुएशन को अपने फेवर में होने के बाद इस्तेमाल करना आपकी अपनी ड्यूटी और आपका अपना टैलेंट है। तो उस टैलेंट पर अगर अपने भरोसा करेंगे तो दिन बहुत बढ़िया आपके सपोर्ट में रहेगा और रिलेशनशिप के मामले में 15 फरवरी बढ़िया है। 16 फरवरी का दिन थोड़ा उम्मीदें ज़्यादा लेकर के आ सकता है, सपने बढ़ा सकता है। इस दिन आपको ऐसा फील हो सकता है कि काश ऐसा होता तो क्या होता, वो होता तो क्या होता, है ना। वो जैसा था ना, कभी-कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, तो वो वाली सिचुएशन आपकी हो सकती है। तो उस ख्याल को सचमुच में लाने के लिए भी ख्याल कर लीजिए। जैसा मैं कभी-कभी कहता हूँ ना कि जब कल्पना ही करनी है तो अपने प्लानिंग को भी कल्पना में डालिए। कल्पना में यानी इमेजिनेशन में प्लान भी बना लीजिए कि भाई हम उस तक पहुंचेंगे कैसे, रोड मैप भी तैयार करिए। अदरवाइज तो ये तो एक चीज़ थी। अच्छा, दूसरा, जो बधे बधाए काम हैं लगातार कंसिस्ट चल रहे हैं, उसमें कोई रोक टोक प्रॉब्लम नहीं आएगी। और रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया है। आपके व्यवहार पर लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे और लोगों का आपसे बिहेवियर भी काफ़ी अच्छा रहेगा। 17 फरवरी का जो दिन है ये परिवर्तन दिखाता है। ये परिवर्तन आपके बेहतरी के लिए है। एक ऐसा परिवर्तन जो आपके जीवन में कुछ चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करे, ईश्वर की कृपा आप पर बना दे और ईश्वर की कृपा और उनकी मर्जी से आपको आने वाले समय के लिए एनलाइटमेंट यानी आत्म मार्गदर्शन जैसी चीज मिल जाए, इस चीज की संभावना इस दिन बनी हुई है 17 तारीख को। इस दिन आपको इस बात का भी ध्यान रखने की जरूरत है कि आप किसी भी काम को करें, ये तो सही है, लेकिन जिद में ना आ जाएं। इंटेंशन और जिद में फर्क होता है, तो उस चीज को समझें। किसी चीज की चाहत, किसी चीज के प्रति लगन और किसी चीज के प्रति जिद होना, दोनों अंतर है। तो उस चीज का उस चीज को समझने की कोशिश करें कि जिद नहीं करना। और जहां तक रिलेशनशिप की बात है तो ये दिन बढ़िया रहने वाला है। 18 फरवरी का दिन काफ़ी ऊर्जावान दिन रहेगा और इस एनर्जी को पॉजिटिवली अगर आपने यूज़ कर लिया तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठा पाएंगे। ये दिन आपको सक्षमता देता है और साथ ही साथ एक नया विजन भी देता है कि अपने फ्यूचर को आप खुद प्लान कर सकें, अपने अकॉर्डिंग मोड़ सकें, मोल्ड करने की कोशिश कर सकें। रिलेशनशिप के मामले में 18 फरवरी बढ़िया है।
19 फरवरी का दिन आपको यश में वृद्धि देता है, लोगों की सराहना देता है, एक नई उम्मीद जगाता है और आपके सपनों को और बड़ा करने की प्रेरणा देता है। तो ये सारी पॉजिटिविटीज आपको अडॉप्ट करनी है, छोड़ना नहीं है। अगर मान लीजिए कोई बड़ा ज़्यादा बड़ा सपना देख भी लिया तो उस ज़्यादा बड़े सपने को भी अडॉप्ट कर दीजिए, सपना ही तो है, उसे अडॉप्ट करने में क्या जाता है, है ना। फिर बाद में सोच लीजिएगा कि उस सपने को पूरा कैसे करें, वो बाद का काम है, पहले तो सपना देखना बड़ी चीज़ है। दूसरे, अगर किसी स्पेसिफिक मामले में कोई संघर्ष बना हुआ था तो वो संघर्ष हट सकता है और आपका काम बन सकता है। ईगो को थोड़ा सा संतुलित रखेंगे तो रिलेशनशिप भी 19 फरवरी को बढ़िया और नियंत्रण में रहेगा। चूंकि ईगो की बात हुई थी तो 20 तारीख को आपका ईगो स्वभावतः बढ़ जाएगा और जब ईगो बढ़ेगा तो अनायास की बातों पर आपको चिड़चिड़ेपन जैसा अनुभूति होगा जो दूसरे लोगों को भी फील होगा। इसलिए आपके दिल में क्या चल रहा है और क्या रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, इस चीज़ पर नियंत्रण रखने का प्रयास करिए। किसी स्पेसिफिक टारगेटेड काम को करने के लिए, सफलता प्राप्त करने के लिए 20 फरवरी बहुत बढ़िया दिन है। और 20 फरवरी के दिन आपका एक इमोशनल ब्रेकडाउन हो सकता है अगर आप किसी पर्सन से स्पेसिफिक उम्मीद कर लेते हैं तो, तो थोड़ा सा शांत रहिएगा, खुश रहिए। रिलेशनशिप के मामले में दिन तनावपूर्ण हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। तो वृषभ राशि यह था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का। तीसरी राशि लेते हैं Gemini यानी मिथुन राशि। मिथुन राशि आपके लिए 14 फरवरी का जो दिन है अच्छा रहेगा, उम्मीदों पर दिन खरा उतरेगा और आप जिस काम को हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता मिलनी सुनिश्चित है। रिलेशनशिप के लिए ये दिन बहुत अच्छा है और अगर आपके विवाह की कहीं बातचीत चल रही है तो वो तय होने की संभावना भी बनती है। 15 फरवरी का जो दिन है ये है तो आपके फेवर में, लेकिन इस दिन आपको अपनी प्रतिष्ठा का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए क्योंकि इसके बढ़ने के अच्छे संयोग बन रहे हैं। तो आप कुछ भी ऐसा ना करें जो आपकी प्रतिष्ठा को, आपकी इमेज को ख़राब करता हो। बिजनेस के मामले में, जॉब के मामले में दिन सपोर्टिव बना है। आपके व्यक्तित्व को निखारने के मामले में दिन सपोर्टिव बना हुआ है। और अगर आप अपनी किसी हैबिट को, नई हैबिट को एक्चुअली डेवलप करना चाहते हैं या कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो थोड़ा सा आपके लिए नया है तो उसके लिए ये दिन बहुत सपोर्टिव बना हुआ है और रिलेशनशिप के मामले में भी दिन अच्छा है। 16 फरवरी एक ऐसा दिन रहेगा जब सिचुएशन स्वयं ही आपके पक्ष में आ सकती हैं, लेकिन आपको थोड़ा कॉन्शियस रहना होगा क्योंकि जब चीज़ें आपके फेवर में आती हैं ना तो उनको ग्रैब करना होता है, पकड़ना होता है। तो उस सिचुएशन को अगर आप कैच कर सकते हैं तो चीज़ें आपके फेवर में मुड़ती चली जाएंगी। <clears throat> अपने ग्रेस का, अपने आत्म आत्मविश्वास का और अपने स्वाभिमान का ध्यान आपको रखना है। इन्वेस्टमेंट करने के लिहाज से ये दिन बहुत बढ़िया और फेवर वाला बना हुआ है और रिलेशनशिप के लिए भी इस दिन में नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती है, दिन अच्छा है।
सत्रह फरवरी का दिन थोड़ा बुरा हो सकता है अगर आप आंख बंद करके किसी पर भरोसा कर लें। लीगल मामलों में नुकसान हो सकता है, पैसों के लेन देन में आपके पैसे डूबने के संभावना बढ़ रही है या नुकसान होने की संभावना बढ़ रही है, इसलिए इन सारे मामलों में सावधान रहें। रिलेशनशिप के मामले में भी आपको इमोशनल ब्लैकमेल करा जा सकता है, इसलिए वहाँ भी थोड़ा होशियार रहें। ज़्यादातर अपने काम अपने से रखें, दूसरे लोगों को अपने सीक्रेट सत्रह तारीख को ना बताएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर आपके मन में किसी बात को लेकर एक चुभन आ गई है, किसी बात को लेकर एक फील कर रहे हैं और उस सेंसिटिव फीलिंग को चाहते हैं कि किसी को बता दें तो मत बताइएगा, अपने अंदर रखिएगा। रिलेशनशिप के लिए ये दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है सत्रह तारीख। अट्ठारह फरवरी का दिन आपको थोड़ा सख्त मिजाज व्यक्ति बना देगा, जिसकी वजह से आप बुरे और अच्छे दो काम कर पाएंगे। बुरा ये कि आपका सख्त व्यवहार दूसरों को नापसंद आएगा, आपकी इमेज खराब हो सकती है, और अगर अपने सख्त व्यवहार पर आप कंटिन्यू रहते हैं तो दूसरे लोगों के साथ रिलेशन खराब होने से आपकी इमेज खराब हो जाएगी। लेकिन अगर इसे फेवर में यूज करें तो आप कठोर निर्णय ले सकते हैं, किसी ऐसे काम को करने की कोशिश कर सकते हैं जहां आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत थी, और अगर किसी टारगेटेड चीज़ पर फोकस करके काम करते हैं, किसी टारगेट पर फोकस कर लेते हैं, तो वहाँ सफलता मिलनी बिल्कुल सुनिश्चित है। उन्नीस फरवरी का जो दिन है ये आपके चलते हुए काम को रोक सकता है। एक पॉज जैसी कंडीशन का आना, लेकिन ये पॉज जैसी कंडीशन शॉर्ट टर्म के लिए होगी, लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल नहीं होगी। तो इस कंडीशन में खुद को संभाले रखना, पैनिक ना करना और अपने आप को थोड़ा डेवलप होने के लिए समय देना, यानी अपने साथ अपने आप को समय देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखेगा। रिलेशनशिप के मामले में दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी आप अपने स्पेसिफिक किसी एक लव्ड वंस के ऊपर भरोसा कर सकते हैं। बीस फरवरी का जो दिन है ये एक एक करके चीज़ों को आपके पक्ष में ला सकता है अगर आप एक एक करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। सिस्टमेटिक वे बहुत इंपॉर्टेंट होगा, डिसिप्लिन्ड वे भी बिल्कुल इंपॉर्टेंस रखेगा। अगर आप चीज़ों को मैनेज करने के ठान लेंगे तो हर चीज़ मैनेजेबल पोजीशन में आ जाएगी और मैनेज हो जाएगी। लेकिन अगर आपने सिर्फ घबराहट या डर की वजह से चीज़ों को साइडलाइन कर दिया तो चीज़ें मैनेज होनी पॉसिबल नहीं है। रिलेशनशिप के मामले में भी कमोबेश ऐसा ही रहेगा, लेकिन इस दिन को बेहतर बनाने का उद्देश्य अगर आपके मन में मॉर्निंग से आ जाए तो बीस तारीख आपके लिए बहुत बेहतर हो सकता है। तो मिथुन राशि, ये था आपके लिए राशिफल चौदह फरवरी से लेकर बीस फरवरी तक का। चौथी राशि लेते हैं कर्क यानी Cancer. कर्क राशि चौदह फरवरी का जो दिन आपके लिए है अच्छा रहेगा। सिचुएशन इस दिन आपके फेवर में आएंगी, कड़े निर्णय आप ले पाएंगे या परिवार के मामले में कुछ निर्णय पेंडिंग है तो उनको भी ले पाएंगे। ये दिन आपको काफ़ी सपोर्ट कर रहा है तो इस दिन को जितना यूज़ कर पाएंगे उतना बढ़िया रहेगा। बस रिलेशनशिप के मामले में आप प्रधानता रखने की कोशिश करेंगे, यही थोड़ी सी क्लैशिंग का कारण बन सकता है। पंद्रह फरवरी का दिन देखिए, ये दिन दूसरों की ओर ध्यान न देकर अपने काम से काम रखने का है, तो उसको अगर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर दूसरों की ओर ध्यान देंगे या किसी को दिखाने के लिए कुछ करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। और अगर लोग हुट करते हैं या आपको कुछ इन्फ्लुएंस करते हैं पॉजिटिव निगेटिव, तो उनके हुट या इन्फ्लुएंस में आपको बिल्कुल आने की ज़रूरत नहीं है। रिलेशनशिप के मामले में दिन बढ़िया बना हुआ है। 16 फरवरी का दिन भी कोई प्रॉब्लम लेकर नहीं आ रहा, लेकिन आपके मन में डर और आशंका के बादल छाए रहेंगे, जिसकी वजह से आपको लगेगा कि कोई आपका नुकसान करने की प्लानिंग कर रहा है, कोई छिपे हुए दुश्मन है जो आपको नीचा दिखाना चाहते हैं। लेकिन ऐसी कोई समस्या नहीं है, ये दिन बिल्कुल फेवर में है, दिन सही बना हुआ है। लेकिन फिर भी चूंकि आपका रवैया थोड़ा सुरक्षात्मक रहेगा, इसलिए आपके रिलेशनशिप के मामले में भी ये सुरक्षात्मक रवैया आपके रिलेशंस में केवल 50% की सपोर्टिवनेस दिखाता है। 17 फरवरी का जो दिन है, 17 फरवरी के दिन सिचुएशंस को अपने फेवर में ना लाने के लिए हर संभव प्रयास आप खुद कर लेंगे। <laughs> इसलिए अगर 17 फरवरी को अगर किसी सिचुएशन में फंस जाते हैं या आपका काम नहीं हो रहा, अटक गए हैं, तो थोड़ा पॉज ले लें, 15 मिनट का, आधे घंटे का, एक घंटे का ब्रेक ले लें, ठीक है। और उसके बाद सोचें कि इस सारी समस्या को कहीं मैंने ही तो नहीं बना लिया है। जब आप ये सोचेंगे तो आप पाएंगे कि इस समस्या के कई सारे हिस्से मेरे ही बनाए हुए हैं, और अगर मैं अपने वाले हिस्सों को रिजॉल्व कर दूं तो इस पूरी समस्या से बाहर निकलना आसान है। रिलेशनशिप के मामले में ये दिन थोड़ा सा नुकसानदेह हो सकता है, थोड़ा झगड़ा होने की संभावना बन सकती है। अब बात करते हैं 18 फरवरी की। 18 फरवरी एक ऐसा दिन होगा जब आपका मन थोड़ा सा विचलित रहेगा। चीज़ें आपको पक्ष में और आपके विपक्ष में जाती हुई नज़र तो आएंगी, लेकिन उसके बावजूद चीज़ों पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। खुद के ऊपर का नियंत्रण हटने की वजह से मन उद्विग्न रहेगा, विचलित सा रहेगा। लेकिन अगर आप खुद को साधने की छोटी सी कोशिश करें तो सब कुछ अच्छा रहेगा। इन चीज़ों के अलावा कुछ पुरानी बढ़िया बातें याद आएंगी जो आपके मन को खुश रखने का काम करेंगे, मतलब आप हैप्पी हैप्पी फील करेंगे पुरानी बातों को याद करके, तो उनसे मोटिवेशन लेना चाहें तो ले सकते हैं। रिलेशनशिप के दृष्टि से रिलेशनशिप के लिए ये दिन 18 तारीख बढ़िया रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 19 फरवरी का जो दिन है ये सिचुएशंस को आपके फेवर में मोड़ता भी है और हटाता भी है। सिचुएशन आपके फेवर में नहीं भी लाता और लाता भी है। जब नहीं लाता है तो समस्या बढ़ जाती है, और जब लाता है तो उन सम, सारी समस्याओं का, उन सारी समस्याओं के बावजूद आप आगे बढ़ते हुए दिखते हैं। तो मीन्स अगर प्रॉब्लम्स हैं तो उन प्रॉब्लम्स को कैरी करके आगे बढ़ने की कोशिश करिए। जैसे मैं कभी-कभी कहता हूँ कि प्रॉब्लम्स को ना दोस्त बना लीजिए कि भाई ठीक है, हमें तो जीवन में आगे जाना है और तुम मेरी प्रॉब्लम हो तो तुम भी साथ में चलो, क्योंकि तुम्हें नहीं छोड़ सकते हैं ना। आगे बढ़िए, यानी आगे बढ़ते रहने के लिए आपको कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी। अगर आप एक बार पीछे हटने से खुद को बचा ले गए कि मैं पीछे नहीं हटूंगी, मैं पीछे नहीं हटूंगा, और आगे बढ़ने का एक प्लान कर लिया और कोशिश शुरू कर दी तो सिचुएशन सराउंडिंग में आपको हेल्प करनी शुरू कर देंगी। वैसे रिलेशनशिप की दृष्टि से 19 तारीख अच्छा दिन नहीं है। 20 फरवरी भी रिलेशनशिप के मामलों में केवल 40% की ग्रोथ दिखाता है, मतलब सपोर्टिवनेस दिखाता है। लेकिन अगर कोई रिलेशनशिप टूटने की कगार पे है या ख़त्म हो रहा है और उसे बचाना चाहते हैं तो उसके लिए 20 फरवरी से बेहतर दिन कोई नहीं होगा। लेकिन ये तभी है जब आप उस टूटे हुए या लगभग टूट चुके रिलेशनशिप को फिर से बना लेना चाहते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि 19 तारीख को आपकी प्रॉब्लम्स तो बनी रहेंगी, लेकिन 20 तारीख को अगर आप उन प्रॉब्लम्स में से किसी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने का माइंडसेट बना लेंगे तो आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे। अपने विचार दूसरों से शेयर ना करें, थोड़ा सा शांत रहें, थोड़ा अगर काम में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गया है तो थोड़ी देर का रेस्ट ले लें ताकि आपका माइंड रिवाइव हो सके। रिलेशन के लिए बता ही दिया है, दिन 40% सपोर्ट कर रहा है। तो कर्क राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का। पांचवी राशि लेते हैं सिंह यानी Leo. सिंह राशि आपके लिए 14 फरवरी का दिन एक अबूझ पहेली जैसा होगा, जब आपके मन में आ रहे विचारों को समझने में आप नाकामयाब हो जाएंगे। आपको लगेगा कि सब कुछ ठीक है, फिर आपका मन का एक हिस्सा कहेगा कि नहीं सब कुछ नहीं ठीक है। आप अपने मन को फिर समझाएंगे कि कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपका हिस्सा आपसे कहेगा कि भाई आपकी लाइफ में तो प्रॉब्लम्स की बाढ़ आई हुई है, ये सब सिर्फ आपके दिमाग में चल रहा होगा, हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होगा। तो अपने माइंड से हारने की कोशिश मत करिए। जो भी लक्ष्य हैं, जो भी टारगेट है, उन पर आगे बढ़िए, उन्हें आप अचीव कर ले जाएंगे। और रिलेशनशिप के लिए ये दिन सपोर्ट नहीं कर रहा। 15 फरवरी का जो दिन है ये सफलता दिखाता है, लेकिन उस सफलता को पाने के लिए आपको जूझ कर आगे आना पड़ेगा। अगर आप सफलता अर्जित करने के लिए जूझने को, लड़ने को, संघर्ष करने को तैयार हैं तो 15 फरवरी आपको बहुत सपोर्ट करेगा। ये दिन आपको व्यापारिक मामलों में, आर्थिक मामलों में, व्यक्तिगत मामलों में सफलता दिखाता है, दिलाता है। रिलेशनशिप के मामलों में आपका बिहेवियर थोड़ा सा सिक्योर बना रहेगा। 16 फरवरी का दिन चीज़ों को स्वतः ही संतुलित कर देगा आपके लिए। इस दिन का जो संतुलन है उसे अगर आप कंटिन्यूएशन में ले जाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर इस संतुलन को आप कंटिन्यूएशन में ले जाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। इन चीज़ों के अलावा इस दिन आपके मन में दुविधा नहीं होगी और आप बहुत ही ओपन माइंडेड तरीके से चीज़ों को समझ सकेंगे, देख सकेंगे और निर्णय ले सकेंगे। आने वाले समय के लिए एक अच्छी प्लानिंग करनी हो तो 16 तारीख आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है। रिलेशनशिप के मामले में दिन बढ़िया बना हुआ है। 17 फरवरी का जो दिन है एक सुखद समाचार की प्राप्ति दिखाता है। सुखद समाचार कहीं से भी हो सकता है, किसी पुराने दोस्त या रिश्तेदार के यहाँ से भी आ सकता है। छोटी सी जर्नी आपकी हो सकती है। एक व्यापारिक यात्रा के संयोग भी बन सकते हैं। परिवार में अगर कुछ संघर्ष चल रहे हैं तो उनके समापन की स्थिति बनेगी।
आपका अच्छा रवैया लोगों का नज़रिया आपके प्रति पहले से और बेहतर करने में हेल्प करेगा। रिलेशनशिप के मामले में 17 फरवरी बहुत बढ़िया दिन बना हुआ है। 18 फरवरी का दिन रिलेशनशिप के मामले में आपको चूजी होने को कहता है, कहता है खुद को प्रायोरिटी दे दीजिए लेकिन दूसरे की इंसल्ट मत करिए, इस चीज़ का ध्यान रखिए। रिलेशनशिप में खुद को प्रायोरिटी तो दीजिए लेकिन दूसरे की इंसल्ट मत करिए। थोड़ा कॉन्ट्राडिक्ट लाइन है लेकिन यही आपके लिए आ रहा है। अगर किसी मामले में आपने किसी को धोखा देने की कोशिश करी है या किसी का बुरा चाहते हैं तो ये दिन यकीन मानिए आपके लिए और बुरा हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा इस चीज़ से सावधान रहें। वैसे चलते हुए काम के रुकने और सिचुएशंस का आपके फेवर में ना आने का योग बना है, लेकिन अगर आप सिर्फ अपने आप से मतलब रखते हैं और दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं तो ये सारी निगेटिविटीज़ आपके फेवर में आ जाएंगी। अब बात करते हैं 19 फरवरी की। 19 फरवरी एक ऐसा दिन है जब आपको सिचुएशनली चीज़ों को अपने पक्ष में मोड़ने की अंदर से प्रेरणा मिल जाएगी। आप अपनी ऊर्जा को सही ढंग से, सही जगह पर, सही समय पर इस्तेमाल करने में सक्षम हो जाएंगे और एनर्जी वाइज इस बेनिफिट का फ़ायदा ये होगा कि आप अपने टारगेट्स को अचीव करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। लेकिन यही एनर्जी रिलेशनशिप के मामले में थोड़ी ज़्यादा हाईनेस लेती है और उस हाई होने की वजह से, एनर्जी की ज़्यादा तीखेपन की वजह से रिलेशनशिप में थोड़ी तलखी आ सकती है, इसका सावधानी से ध्यान रखिएगा। 20 फरवरी का जो दिन है ये संतुलन को और अलग ढंग से लेकर के आएगा आपके जीवन में, जब आप थोड़ा स्पिरिचुअल होंगे, स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। मेडिटेशन करना, पुरानी पुस्तकों का, पुरानी मतलब धार्मिक पुस्तकों का अध्ययन करना जैसी चीज़ें आपको फील हो सकती हैं कि करना चाहिए। ये दिन आपके अंदर एक सॉफ्टनेस लेकर के आएगा और आप अपने लक्ष्य के प्रति फोकस होने के बावजूद जिद में बिल्कुल नहीं आएंगे। रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया बना हुआ है और ये दिन आपको इस्तेमाल करना चाहिए अपनी सेल्फ ग्रोथ करने के लिए। तो सिंह राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी तक का। छठवीं राशि लेते हैं कन्या यानी वर्गो। कन्या राशि आपके लिए 14 फरवरी का जो दिन है ये <clears throat> चीज़ों को जस्टिफाइंग वे में आपके फेवर में ले आएगा और आपका मन भी ऐसा ही रहेगा जब आप अन्याय को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और अपने आप को जस्टिफाई करने या अपने काम को अपने लिए ही जस्टिफाई करने के लिए प्रयत्नशील रहेंगे। आपका जो इस दिन का एनर्जी लेवल है वो आपको काफ़ी सपोर्ट करता है और आपके फेवर में आपको लेकर के आता है। मतलब आप अपने आप को बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे इस दिन और अपने प्रति एक लेजीनेस की भावना से बच जाएंगे। रिलेशनशिप के मामले में दिन बढ़िया बना हुआ है। 15 फरवरी का दिन आपको देखो, ये दिन बहुत बढ़िया तो नहीं है, लेकिन इस दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। समस्याएं हो सकती हैं इस दिन, कुछ लोग आपको आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश कर सकते हैं, आप पर उंगलियां उठ सकती हैं, ताने इत्यादि मिल सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ आगे बढ़ने के लिए दृढ़ संकल्पित हो जाएं और एक मुस्कुराहट के साथ आगे बढ़ें कि जी जो कुछ है अच्छा या बुरा हमें सब स्वीकार है जो ईश्वर दे रहे हैं, बस अब हमें आगे बढ़ना है और जीवन में सफलता अर्जित करनी है, तो बिल्कुल ये होगा। बट रिलेशनशिप के लिए ये दिन 30% की सपोर्टिवनेस लिए हुए हैं। 16 फरवरी का जो दिन है ये आपको विचलित कर सकता है। जब आपको लगे कि अभी तक आपने ज़िंदगी में जो कुछ भी हासिल किया है कुछ भी काफ़ी नहीं है, अभी तो बहुत बड़ी लड़ाई बाकी है, अभी तो आपने अपने असली टारगेट को, अपने असली लक्ष्य को प्राप्त ही नहीं किया है। इस दिन ऐसा भी लग सकता है कि आपका जीवन व्यर्थ सा हो गया है। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ आपके दिमाग में चल रही हैं, असल में ऐसा कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। जो लक्ष्य आपने अपने जीवन में बनाए हैं उन लक्ष्यों पर, उन टारगेट्स के ऊपर फोकस रहें, काम करें, सफलता आपकी कहीं गई नहीं है। रिलेशनशिप के मामले में अगर अपनी निगेटिविटीज़ को हावी नहीं करेंगे तो बढ़िया है, अगर अपने निगेटिविटीज़ को अपने माइंड में हावी करेंगे तो ही रिलेशनशिप में प्रॉब्लम दिखेगी। 17 फरवरी का जो दिन है ये आर्थिक उद्देश्य को पूर्ण मतलब पूरा करने के लिए, पूर्ण करने के लिए बहुत बढ़िया है। इन्वेस्टमेंट की दृष्टि से अच्छा है। व्यापारिक मामलों में नए निर्णय और सफलतादायी निर्णय लेने में भी ये सपोर्ट करेगा। इस दिन आप अपने ग्रेस को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, मतलब अपने आप को और आत्मसम्मानित फील कर सकते हैं, जिससे दूसरे लोगों को भी आपके अंदर बदलाव महसूस होगा। लेकिन भविष्य के प्रति अगर आपकी सजगता नहीं होगी तो ये इस दिन को 17 फरवरी को आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो थोड़ा सा भविष्य के प्रति सजगता भी दिखाएं, ठीक है। और रिलेशनशिप के मामले में 17 फरवरी बिल्कुल बढ़िया है। 18 फरवरी का जो दिन है ये आपको देखिए, सबसे पहली चीज़ आपको सिर्फ एक ध्यान रखना है कि आपकी इमेज खराब ना हो समाज में या आपके जॉब क्षेत्र में या बिजनेस में। अब अपनी इमेज को खराब ना होने देने के लिए प्रिपरेशन के साथ आप अपनी सफलता के लिए जो करना पड़े, साम दाम दंड भेद, वो सब चीज़ें करिए। अगर किसी को नहीं पता चलता है कि आपने स्वार्थवश कोई काम किया है तो उसे भी पूरा करिए। 18 तारीख आपके रिलेशनशिप के लिए भी दिन बढ़िया रहेगा, लेकिन 19 फरवरी आपके लिए अच्छा नहीं है वर्गोस। ये दिन आपको धोखा मिल सकता है। कोई अपना, कोई करीबी व्यक्ति जिस पर आपका भरोसा है वो आपको धोखा दे सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। कोशिश करें कि ज़्यादातर काम खुद के करें। महिलाओं के लिए उनका अपमान होने की स्थिति भी आ सकती है, इसलिए कुछ मामलों में शांत बनी रहें और जहां ज़रूरत बिल्कुल भी ना हो वहां अपेयरेंस बिल्कुल भी ना रखें। जहां ज़रूरत नहीं वहां हट जाइए, ज़रूरत ही नहीं वहां पर आपको रहने की।
तो ये आपके लिए ठीक रहेगा। अच्छा, इन चीज़ों का ध्यान अगर रख लेते हैं तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। लेकिन रिलेशनशिप के मामले में 19 फरवरी बिल्कुल सपोर्टिव नहीं बना हुआ है, जबकि 20 फरवरी का रिलेशनशिप के मामले में फिर से सपोर्टिव होना दिखता है। ये दिन आपको सफलता भी दिखाता है, ये दिन आपके लिए कई सारी उपलब्धियां भी लाता है और ये दिन आपको मोटिवेट भी करता है। आपके संबंधों में वृद्धि होगी, नए दोस्त बन सकते हैं और आपका अपना माइंडसेट बहुत पॉजिटिव इस दिन रहेगा। तो कन्या राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी तक का। सातवीं राशि लेते हैं तुला यानी लिब्रा। तुला राशि आपके लिए 14 फरवरी का जो दिन है सफलतादायी दिन है। ये दिन आपको हेल्प करेगा अपने आप को और ज़्यादा बेटर बनाने के लिए, अपने बेटर वर्जन को आगे लाने के लिए। रिलेशनशिप के मामले में दिन सपोर्टिव बना हुआ है, आर्थिक उन्नति दिखाता है, व्यापारिक सफलता दिखाता है और जॉब के क्षेत्र में आने वाले समय में, मतलब आपका इस दिन का जो काम है वो आपके जॉब के क्षेत्र में आने वाले समय में आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाता भी है। 15 फरवरी का जो दिन है ये देखिए, दिन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये 15 फरवरी को आपका मन ना विचलित सा रहेगा। सब कुछ मेरे पास है लेकिन फिर भी किसी चीज़ की कमी है, ऐसी फीलिंग आती रहेगी। इस फीलिंग से बचने का सबसे आसान तरीका है कि जो काम आप कर रहे हैं उसे वैसे ही करते रहें, अपने डेली रूटीन को एज इट इज़ रखें, उसमें कुछ नयापन, नई चीज़ों को इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। और अगर कुछ अचीवमेंट्स आपको लगता है कि जी मिसिंग हो रही हैं तो उनके बारे में सोचिए कि कोई बात नहीं है, इसको हम बाद में मैनेज कर लेंगे, अभी जो करंट चल रहा है इस करंट को मैनेज कर लेते हैं। रिलेशनशिप के मामले में दिन बढ़िया बना हुआ है। 16 फरवरी का दिन आपके लव रिलेशन या रिलेशनशिप के मामलों में बहुत अच्छा और सपोर्ट करने वाला है। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों की सर्वत्र सराहना हो सकती है, आपको एप्रिसिएशन मिल सकता है। लोगों के बिहेवियर को आप थोड़ा समझ पाएंगे और थोड़ा नहीं भी समझ पाएंगे, क्योंकि कहीं-कहीं आपको ऐसा लगेगा कि कुछ लोग आपको हुट कर रहे हैं। सारी बातों से हट करके अगर आप अपनी किसी टारगेटेड चीज़ के ऊपर फोकस हो जाते हैं, लक्ष्य के ऊपर फोकस हो जाते हैं, तो उस चीज़ को प्राप्त करने की संभावना बन रही है। नए काम को शुरू करने के दृष्टिकोण से भी ये दिन सपोर्टिव है। तो ये दिन कुल मिलाकर बढ़िया बना हुआ है। 17 फरवरी का जो दिन है ये सफलता देता है, दिलाता है, सफलता की ओर आपके मन को मोड़ता भी है। इस दिन को अगर आप सही ढंग से इस्तेमाल करेंगे तो ये दिन आपको बहुत फ़ायदा दे सकता है। परिवार के प्रति आपके मोह में इस दिन वृद्धि होगी। आप कुछ ना कुछ ऐसा करने की सोचेंगे जो आपको आपके परिवार से और ज़्यादा करीब लेकर आए। प्रकृति प्रेमी इस दिन आप हो सकते हैं और इस दिन अपनी माता के प्रति आपकी चिंता स्वाभाविक रूप से बढ़ सकती है। रिलेशनशिप के मामले में ये दिन पूरा बढ़िया बना है। 18 फरवरी का जो दिन है ये संघर्षों की बात करता है और संघर्षों से सावधान रहने और बचने को प्रेरित करता है कि ज़रूरत नहीं है उन आ, संघर्षों में, उन झगड़ों में, उन बहस में, उन आर्गुमेंट्स में अपने आप को फंसाएं, हटा लीजिए वहाँ से। लेकिन अगर बाई चांस आप फंस गए और तो पहली चीज़ तो ये है कहता कि आपको निकल जाना चाहिए <laughs> लेकिन दूसरी चीज़, अगर आप नहीं निकल सकते तो उस संघर्ष को जीतने की कोशिश करिए, दिन आपको पूरा सपोर्ट कर देगा। लेकिन रिलेशनशिप के मामले में 18 तारीख आपके लिए बिल्कुल सपोर्टिव नहीं है। और ऐसे ही रिलेशन के मामले में 19 फरवरी भी सपोर्ट नहीं कर रहा। 19 फरवरी का दिन आपको अपने ही भंवर जाल में फंसा देगा। आपका मस्तिष्क, आपका दिमाग, आपका ब्रेन आपको उलझा कर रखेगा और इस दिन को यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, ऐसा लग रहा है। तो इसलिए आपका ब्रेन अगर आपको कुछ डर दिखाता है, हेजिटेशन देता है, तो ये सब आपके ब्रेन के बैरियर्स हैं। इन बैरियर्स से पार होकर के आगे बढ़ने की कोशिश करिए। रिलेशनशिप के मामले में बता ही दिया, दिन बहुत अच्छा नहीं रहेगा, तो रुपए पैसे के लेन देन में भी थोड़ा सावधानी इस दिन बरत लीजिएगा। 20 फरवरी का जो दिन है, 20 फरवरी के दिन समाज में आपकी प्रतिष्ठा, आपकी इमेज में और वृद्धि होगी। लोग आपका सम्मान करेंगे। आप अपने आप को बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश फील कर सकते हैं या भविष्य में अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट की ओर ले जाने के लिए संघर्ष करने का प्रयास कर सकते हैं। पारिवारिक मामलों में आपके द्वारा लिए गए डिसीजन सही होंगे, आपकी सलाहें बहुत अच्छी होंगी, लेकिन किसी को एडवाइस तब दीजिए जब वो आपसे मांगे, अदरवाइज चुप रहिए। शांत स्वभाव और थोड़ा देखने वाली टेंडेंसी बनाकर रखना इस दिन आपके लिए स्ट्रेटजी बहुत अच्छी रहेगी। तो तुला राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का। आठवीं राशि लेते हैं वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो। वृश्चिक राशि आपके लिए 14 फरवरी का जो दिन है थोड़ा परिवर्तनकारी होगा और ये जो परिवर्तन इस दिन आ सकता है सडन आ सकता है, थोड़ा पेनफुल हो सकता है। इस परिवर्तन को स्वीकार कर लीजिए, क्योंकि ये परिवर्तन होगा तो पेनफुल, लेकिन आने वाले भविष्य को आपके बेहतर बना देगा। इस दिन आप किसी पर भरोसा ना करें तो ज़्यादा अच्छा है और अपने सीक्रेट्स बिल्कुल भी ना बताएं तो बहुत अच्छा है। लोगों के द्वारा अगर आपको जज किया जाता है तो लोगों को उनके हाल पर छोड़ दें, ज़्यादा रिस्पॉन्सिव ना रहें। रिलेशनशिप के मामले में दिन बढ़िया नहीं है और किसी भी इंपॉर्टेंट डिसीजन को मत लीजिएगा 14 तारीख को। 15 फरवरी को सबसे ज़्यादा ध्यान अपने पैसों का रखना है, साथ ही साथ अपनी इमेज का भी रखना है। पहला ध्यान तो पैसों का रखना है, ठीक है। दूसरा ध्यान अपनी इमेज का रखना है। किसी की मदद करने के चक्कर में अपनी इमेज को खराब कर सकते हैं, तो इसलिए होशियार रहिएगा। लोग आपको प्रभावित करने की भरसक कोशिश करेंगे, उनकी कोशिशों को चलने दीजिए, मुस्कुराकर ध्यान से देखते रहिए कि लोग आपको बरगलाने की या फुसलाने की कैसी कोशिशें करते हैं। रिलेशनशिप के मामले में कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर आप आग्रही हो गए, डिमांडिंग हो गए, तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगी। 16 फरवरी एक और परिवर्तन को दिखाता है, लेकिन यह परिवर्तन मज़ेदार होगा, आपको पसंद आ सकता है।
आपके मन में कुछ अच्छे विचार भी आ सकते हैं। आपका अपना मन नए नए चीज़ों के बारे में, यानी अपने मन में ही एक ऐसा परिवर्तन का दौर चल सकता है जो आपके माइंडसेट को घुमा करके चेंज कर दे। इन सारी चीज़ों को आप फिर से अडॉप्ट करें, परिवर्तन को स्वीकार करना चाहिए। लेकिन इस दिन अपने आप को पहचानते रहें, जानते रहें कि हु एम आई, मैं हूं कौन, और अपने आप को पहचान कर, अपने आप को जानकर, अपनी पर्सनैलिटी को समझते हुए इस परिवर्तन को अडॉप्ट करेंगे तो इस्तेमाल कर ले जाएंगे। अदरवाइज रिलेशनशिप में 16 तारीख बढ़िया है। 17 फरवरी का जो दिन है, देखिए दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन धन का खर्च इस दिन थोड़ा बढ़ सकता है। पैसों की आवक आपके पास बनी रहेगी, लेकिन उसके बावजूद परिवार के ऊपर काफ़ी पैसे खर्च होने की संभावना बनती है या दिखती है। आर्थिक मामलों में प्रगति भी दिखती है। आने वाले समय के लिए आपके प्लान्स जो हैं वो काम करेंगे एक्टिवली। इस चीज़ के लिए भी ये दिन सपोर्टिव है, तो कुछ प्लानिंग वगैरह करनी है तो उसमें भी आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। और रिलेशनशिप के मामले में 17 फरवरी बहुत बढ़िया बना हुआ है। 18 फरवरी का जो दिन है काफ़ी आक्रामकता आपके अंदर लाएगा। रिलेशनशिप के मामले में ये दिन थोड़ी तलखियां ला सकता है, लेकिन अगर किसी काम को करना चाहते हैं या किसी स्पेसिफिक चीज़ को पूरा करना चाहते हैं, कोई टारगेट हासिल करना चाहते हैं, तो उसमें यह दिन बहुत सपोर्ट करेगा। डर इस दिन आपको बिल्कुल नहीं लगेगा और घबराहट भी इस दिन नहीं होगी। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि किसी भी काम में खुद को इन्वॉल्व कर लें, थोड़ा सोच समझ कर आगे बढ़ेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। इस दिन आपका माइंडसेट काफ़ी सेल्फिश होगा और मर्सीलेस भी रहेगा, इसी वजह से रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकती है। 19 फरवरी का जो दिन है ये भी बढ़िया तो है, लेकिन इस दिन अगर आप अपने ईगो को सिर्फ अपने नियंत्रण में रख लें तो रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहली चीज़, आपके रिलेशनशिप में चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी और अगर ईगो को नियंत्रण में रखेंगे तो डिसीजन लेने में बहुत आसानी होगी। वैसे इस दिन कुछ कठोर निर्णय ले सकते हैं और उन डिसीजंस, उन, उन निर्णयों की वजह से अपने आप को सफलता की ओर अग्रसित कर सकते हैं, आगे ले जा सकते हैं। आपके द्वारा किए गए प्लान, आपके द्वारा किए गए प्रयास आपको भविष्य में सफलता दिलाएंगे, इस बात की पुरजोर संभावना बन रही है। 20 फरवरी का जो दिन है, चीज़ों को अचानक हॉल्ट कर सकता है। जब अचानक एक छोटा सा पॉज आ जाए और आपको लगे कि अरे मेरा काम तो बनते बनते रुक गया, तो ये एक दिन का मामला है, अगला दिन अलग हो जाएगा। तो इस दिन पैनिक ना हो। अगर चीज़ें थोड़ी रुक गई हैं तो शांत हो जाएं, ठीक है। कभी-कभी ना आ, समस्या को दूसरे एंगल से भी देख लेना चाहिए। अब दूसरा एंगल क्या है, काम तो रुक जाएगा। दूसरा एंगल ये है कि ये दिन स्पिरिचुअलिटी के लिए बहुत बढ़िया है। अगर आप कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मेडिटेशन करना चाहते हैं, कुछ मंत्र जप इत्यादि करना चाहते हैं, भगवान की पूजा पाठ करना चाहते हैं, तो उन चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। ईश्वर के सन्निकट होंगे आप, तो इसलिए इस दिन को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। लेकिन रिलेशनशिप में यह दिन थोड़ी तलखी ला सकता है। तो वृश्चिक राशि, यह था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का। नवी राशि लेते हैं सजिटेरियस धनु।
चौदह फरवरी का दिन धनुराशि आपके लिए बुरा तो नहीं है, लेकिन इस दिन अगर आप कुछ काम के बोझ तले दबा हुआ फील कर रहे हैं तो अपने आप को थोड़ा लाइट वेटेड करने की ज़रूरत है, और अगर नहीं फील कर रहे हैं तो बिल्कुल जो कर रहे हैं उसे करते रहिए, उसमें सफलता मिल जाएगी। रिलेशनशिप के दृष्टिकोण से ये दिन बढ़िया है। पंद्रह फरवरी का जो दिन है ये भी सफलता तो दिलाता है, लेकिन प्लानिंग के साथ में। अगर एक प्लानिंग आपके पास है, एक प्लान के ऊपर काम करते हैं तो ये दिन सक्सेस देता है, और अगर आपके पास प्लान नहीं है तो सक्सेस नहीं देता। अदरवाइज फ्यूचर के लिए अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अपने समझदारी से करें, वो इन्वेस्टमेंट आपके लिए फ्यूचर में बहुत लाभकारी होगा। ये दिन रिलेशनशिप के लिए भी ठीक ठाक और अच्छा बना हुआ है। सोलह फरवरी का दिन भी रिलेशनशिप के लिए सुपर्ब बना हुआ है, बहुत अच्छा, पिछले दो दिनों से ज़्यादा बेहतर। परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताने का मन भी करेगा। जीवन साथी या प्रेमिका या प्रेमी के साथ अपना समय बिताने की इच्छा हो सकती है। इस दिन जितना समय आप अपने लोगों को, अपने परिवार को देंगे, उतना आपके लिए, मन के लिए, अंदर आपके दिल के लिए बढ़िया होगा, एक क्योर का काम करेगा। इस दिन आप खुश काफ़ी रहेंगे और इस वजह से किसी से कोई प्रॉमिस मत करिएगा, बस एक चीज़ का ध्यान रखना है। सत्रह फरवरी का दिन सफलता दिखाता है, और सफलता दिखाता नहीं है बल्कि सफलता के मार्ग पर आपको आगे धकेलता हुआ चला जाता है। इस दिन आत्मविश्वास आपका आपको नई राहें दिखाएगा और लीडरशिप की क्वालिटी को जनरेट करेगा, इनबिल्ट करेगा आपके अंदर। लेकिन साथ ही साथ आपके अंदर थोड़ी निर्दयता भी आएगी जब आप अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जाने की मन स्थिति, सिर्फ दिमाग में चलेगा ये कि उस कंडीशन में आ सकें, उसे एक्ट अपॉन करना है या नहीं करना है किसी भी हद तक, ये आपके डिसीजन पर वेरी करेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। रिलेशनशिप के लिए सत्रह फरवरी बहुत बढ़िया है। अट्ठारह फरवरी का दिन कुछ पुरानी यादों को आपके सामने ले आएगा, जिससे आपको अच्छा भी लगेगा, बुरा भी लगेगा, खुशी भी होगी और दुख भी होगा। इन मिक्स यादों को, इन ये जो मेमोरीज मिक्स होकर के आएंगी, इन मिक्स मेमोरीज को इग्नोर करने की कोशिश ना करें, इनके साथ एंजॉय करें। कभी-कभी बुरी, अच्छी, खट्टी मीठी यादें बड़ी मज़ेदार होती हैं क्योंकि वो हमारे जीवन का हिस्सा हैं। लेकिन आप कुछ आगे करना चाहते हैं, उसके लिए मन में विचलन होगी, आलस होगा और आप अपने आप को थका हुआ महसूस कर सकते हैं। तो कोई बात नहीं है, एक दिन का पॉज ले लीजिए, ब्रेक ले लीजिए, खुश रहिए। रिलेशनशिप के मामले में अट्ठारह फरवरी बहुत बेहतर दिन नहीं है, साठ प्रतिशत आपके पक्ष में होगा। तो उस एक ब्रेक के बाद में उन्नीस फरवरी फिर आपके पक्ष में आ रहा है, जब आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ होने की संभावना बढ़ सकती है। ईश्वर के प्रति निकटता आपकी बढ़ेगी। कुछ ईश्वरीय साहित्यों का अध्ययन करने का प्लानिंग आपका हो सकता है। अपने आप को नए तरीके से, नए प्रारूप में ढालने की आपकी योजना भी हो सकती है। तो कुल मिलाकर पूरा दिन आपके लिए पक्ष में रहेगा, नुकसानदेह नहीं है। प्रेमपूर्ण व्यवहार आपका बना रहेगा। लोगों से आपके मिलनसार व्यक्तित्व की वजह से आपकी इमेज में और वृद्धि होगी। तो कुल मिलाकर यह दिन बढ़िया बना हुआ है।
20 फरवरी का दिन बिल्कुल बुरा दिन है। <laughs> लीगल मामले, पैसों के लेन देन, प्रॉपर्टी के लेन देन या किसी पर आंख बंद करके भरोसा करना बहुत नुकसानदेह हो सकता है, तो इन चीज़ों को टाल दें। अगर अपनों से, कभी-कभी लोग अपनों से बहुत परेशान होते हैं, अपने घर वालों से, अपने रिलेशन से, अगर अपनों से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो एक दिन के लिए छुट्टी लेने का समय है ये। अगर मान लीजिए घर में आपके बहुत ज़्यादा बर्डन आपके ऊपर है और उससे तंग आ चुके हैं और बिल्कुल निकल नहीं पा रहे हैं, तो एक दिन के लिए छुट्टी ले लीजिए कि आज मेरे को कुछ नहीं करना, अब जिसे जो मैनेज करना है कर लीजिए, आज मेरा छुट्टी, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, थैंक यू वेरी मच. सीधा अगर आप इस हिम्मत को दिखा पाएंगे तो इस दिन को अपने फेवर में ला पाएंगे, जब लोग आपकी स्थिति को समझने की कोशिश कर सकते हैं आपके लेवल पर उतर कर, अदरवाइज तो कोई समझ रहा नहीं है और कोई समझेगा भी नहीं। रिलेशनशिप के मामले में चीज़ें आपके पक्ष में नहीं हैं। तो धनु राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से 20 फरवरी तक का। दसवीं राशि लेते हैं कैप्रिकॉर्न यानी मकर राशि। आपके लिए 14 फरवरी का दिन थोड़ा सुरक्षात्मक दिन रहेगा। जब आपको ऐसा लगेगा कि चीज़ों को जितना समेट करके रखें, सहेज कर रखें, उतना बढ़िया है, तो कोई बात नहीं है, इस मनस्थिति को एक दिन के लिए बना लीजिए, लेकिन अपने डर को किसी को दिखाइए मत, ठीक है, इतना ध्यान रखिए। आप कॉन्फिडेंस में लेस हो गए हैं, लूज हो गया है कॉन्फिडेंस, ये किसी को शो मत करिए। कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज़ है जो किसी को पता नहीं चल सकती जब तक आप दिखाएं ना, आपकी बॉडी लैंग्वेज से रिफ्लेक्ट ना हो, तो उस रिफ्लेक्शन को थोड़ा मैनेज करेंगे तो हो जाएगा। रिलेशनशिप के लिए ये दिन अच्छा है, आ, आप अपने लव्ड वंस पर भरोसा कर सकते हैं। 15 फरवरी का जो दिन है ये ऊर्जा को नए सिरे से संचित कर देगा, मोड़ देगा, और इस एनर्जी की वजह से आप अपने टारगेट्स को अचीव करने की दिशा में आगे बढ़ पाएंगे। व्यापारिक मामलों में सफलता, जॉब के मामले में सफलता, इकोनॉमिक ग्रोथ, सोसाइटी में एक रिस्पेक्ट और परिवार में एक्सेप्टेंस को ये दिन दिखाता है। साथ ही साथ रिलेशनशिप के मामले में आप प्रधानता चाहते हैं, प्रायोरिटी चाहते हैं, इस वजह से रिलेशनशिप में थोड़ी सी तलखी हो सकती है। 16 फरवरी बहुत बढ़िया, रिलेशनशिप के लिए एकदम उम्दा दिन। पति पत्नी या रिलेशनशिप के जो भी रिलेशंस हैं उनमें सौहार्द, प्रेम और करुणा का भाव बढ़ेगा। दोस्ती आपकी नए लोगों से हो सकती है या लोगों की आपसे दोस्ती हो सकती है, वाइस वर्सा, दोनों चीज़ें एक ही हैं। इस दिन आप किसी काम को पूरा करने के लिए खुशी-खुशी राजी हो सकते हैं, इसलिए किस काम के लिए आपको प्रपोज किया जा रहा है और किस काम के लिए आप हामी भर रहे हैं, इसका होश रखिएगा, ठीक है। भावनाओं में मत बह जाइएगा। कुल मिलाकर के बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाला ये दिन नहीं है, थोड़ा सा कैजुअल लेके चलने वाला दिन है। सोलह तारीख, हाँ सोलह तारीख, सोलह तारीख थोड़ा सा कैजुअल लेके चलने वाला दिन है। और इस दिन आप अपने आप को जितना आनंद विभोर रखेंगे अंदर से, उतना चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ती चली जाएंगी।
सत्रह फरवरी का दिन एक संघर्ष की स्थिति को दिखाता है जो फ्रेंडली होगी, और इस फ्रेंडली संघर्ष की स्थिति से निकलना आपके लिए आसान भी होगा और आपके लिए लर्निंग भी होगी। जब आप अपने उन्हीं फ्रेंडली मित्रों से या परिस्थितियों से सीख सकें और आगे निकल सकें, और वे लोग भी आपको सपोर्ट करेंगे। बट रिलेशनशिप के लिए दिन बढ़िया नहीं है। व्यापारिक मामलों में निर्णय लेने के लिए भी दिन सपोर्ट नहीं कर रहा। अट्ठारह फरवरी का जो दिन है आर्थिक प्रगति को थोड़ा सा बाधित करता है। कुछ मामले ऐसे हो सकते हैं जहां आप अपने आप को बंधा हुआ पाएं, जहां आप समझ ना पाएं कि यहां पर आपको अपने पैसे आगे बढ़ाने चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए या रुक जाना चाहिए। तो इस परिस्थिति में समय को चलने दीजिए। कहते हैं ना कि समय निर्धारित कर देता है, तो ऐसे ही समय को निर्धारण करने दीजिए कि आपको क्या करना है। दिल की बातें दूसरों से कहने की बहुत जोर से इच्छा होगी, लेकिन उसे थोड़ा संभालने की कोशिश करें। खुद के बचपने के रवैये को बिल्कुल बचा करके रखना है, इन्वेस्ट कहीं भी नहीं करना है। रिलेशनशिप के मामले में पचास प्रतिशत सफलता दिखाता है, सपोर्ट दिखाता है। उन्नीस फरवरी का जो दिन है ये सिचुएशन आपके पक्ष में बिल्कुल मोड़ता नहीं है, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो सब कुछ मुड़ जाएगा। अगर आप हार मानने से सिर्फ इनकार कर दें तो चीज़ें आपके पक्ष में आ जाएंगी, अदरवाइज लोग या परिस्थितियां तो बिल्कुल आपको पीछे खींचने पर लगे हुए हैं। तो इस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है। व्यापारिक मामलों में भी सफलता ये दिन दिखाता है और रिलेशनशिप के मामले में भी दिन बढ़िया बना हुआ है। बीस फरवरी का दिन आपको एक पुराने दोस्त या रिश्तेदार से मिलवा सकता है, कहीं पर यात्रा पर भेज सकता है। एक सुखद समाचार किसी नए पर्सन, नए मेहमान के आने की खुशी भी हो सकती है। एक ऐसा ग्रेसफुल डिसीजन आप ले सकते हैं जिस पर आपको बहुत गर्व हो। रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया बना हुआ है और अगर किसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ होकर आगे बढ़ते हैं तो उस लक्ष्य को बिल्कुल आप इस दिन हासिल कर सकेंगे बीस तारीख को। तो कैप्रिकॉर्न, ये था आपके लिए राशिफल चौदह फरवरी से लेकर बीस फरवरी तक का। ग्यारहवीं राशि लेते हैं एक्वेरियस यानी कुंभ। कुंभ राशि आपके लिए चौदह फरवरी का दिन नुकसानदेह हो सकता है। परिस्थितियां आपके विरुद्ध जा सकती हैं। अगर ऐसा कुछ होता है तो उस मामले में आप मानकर चलें कि ईश्वर के द्वारा किए गए काम हैं, ये गॉड्स एक्ट है जो आपकी लाइफ में भेजा गया है और ईश्वर के काम को आप स्वीकार करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। जैसे ही एक्सेप्टेंस का मोड लेकर आते हैं, ये सारी चीज़ें, परिस्थितियां आपके लिए निगेटिव होने की बजाय पॉजिटिवली मुड़ना शुरू कर देंगी। अगर कोई बना बनाया काम आपका बिगड़ रहा है, दैट मीन्स आपने उसकी फाउंडेशन में प्रॉब्लम करी थी, कुछ ना कुछ गलती करी थी जो आपको रियलाइज़ हो जाएगी और उसकी वजह से वो चीज़ें बिखर रही हैं, बिगड़ रही हैं। अच्छा, ये जो बिखराव है, ये बिखराव भी इसलिए है कि चीज़ें बहुत ज़्यादा आगे न चली जाएं, यहीं से समेटें और नए सिरे से शुरू करें। जैसे एक मंजिला बिल्डिंग आपने बनाई, नींव कमज़ोर कर दी, भगवान ने बिल्डिंग गिरा दी, तो क्या करेंगे? भगवान को थैंक यू बोले कि धन्यवाद प्रभु, हम नींव को और मजबूत करते हैं, वरना दस मंजिला बनाएंगे कैसे, है ना, वरना दो तीन बनाते फिर अपने आप गिर पड़ती।
अच्छा, रिलेशन के मामले में 14 तारीख बढ़िया नहीं है। 15 फरवरी का दिन रिलेशन के मामले में अच्छा होने के साथ साथ एक पैशन दिखाता है और इस पैशन को आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रिलेशन में, बिजनेस में, जॉब में, अपने टारगेट में, किसी नए काम में। तो इस पैशन को अगर आप इस्तेमाल कर लेते हैं तो दिन पूरा आपके पक्ष में मुड़ जाएगा। 16 फरवरी का जो दिन है ये आध्यात्मिक उन्नति को तो दिखाता है, लेकिन शालीनता के साथ में। इस दिन ऐसा नहीं है कि आप एकदम भगवान भक्ति में या मेडिटेशन में डूब जाएंगे, मन अंदर से आध्यात्मिक रहेगा, स्पिरिचुअल रहेगा, लेकिन उसके बावजूद कमर्शियली या मटेरियलिस्टिकली आप अपने आप को आगे बढ़ा पाएंगे और अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए अंदर से एक शांति महसूस करेंगे। जब आप अपने टारगेट, अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे तो अंदर से शांति महसूस होगी। आपका खुश मिजाज व्यवहार आपके व्यक्तित्व को और निखारेगा और आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाएगा। रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया सपोर्टिव बना हुआ है। 17 फरवरी का जो दिन है ये रिलेशन के मामले में थोड़ा नुकसानदेह बना है। जब आपको गलत समझा जाए किसी एक स्पेसिफिक मामले पर तो उस समय थोड़ा सावधान बने रहने की ज़रूरत है कि आप अपनी हर फीलिंग्स दूसरे से शेयर ना करें, चाहे पति हो या पत्नी हो, चाहे लवर हो। अच्छा, इसके अलावा आपके मन में भी निगेटिवनेस, निगेटिविटी बनी रहेगी, लेकिन फिर फिर भी 40% मन आपका पॉजिटिव अप्रोच में रहेगा। अब उस 40% को अगर आप बढ़ा ले जाते हैं, खींच ले जाते हैं, तो ये दिन पूरा फेवर में आ सकता है। हालांकि ये दिन 40% की पॉजिटिविटी के साथ बना हुआ है, लेकिन अगर आप 40% की पॉजिटिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व कर ले जाते हैं तो पूरा दिन पॉजिटिव हो सकता है। नहीं कर पाएंगे तो फिर 60% की निगेटिविटी उस 40% पॉजिटिविटी को खींच के निगेटिव कर देगी और आपका मन उदास रहेगा। रिलेशनशिप के लिए 17 फरवरी बढ़िया दिन नहीं है। 18 फरवरी का जो दिन है ये भी रिलेशन के लिए बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने या किसी काम को करने की दृष्टि में अगर आगे बढ़े हैं तो पीछे हटने की कोशिश ना करें। काम हो या ना हो, काम सफल हो या ना हो, असफलता भी बहुत कुछ अर्जित करती है, सिखाती है। असफलता बहुत लाभकारी चीज़ भी होती है। कहते हैं ना कि अगर किसी को जल्दी सफलता चाहिए तो असफलता की कहानियाँ पढ़नी चाहिए, क्योंकि अगर असफलता के बारे में पता होगा सही तरीके से तो उसे अवॉइड किया जा सकता है। तो ये दिन बिल्कुल वैसा है। रिलेशन के मामले में बता ही दिया आपको, बढ़िया नहीं है, लेकिन इस दिन अगर आप अपनी असफलता के लिए बिना डरे आगे बढ़ते हैं तो सफलता आप तक आ जाएगी। 19 फरवरी का जो दिन है, देखिए दिन तो बहुत अच्छा है, लेकिन लोगों का बिहेवियर आपके प्रति अच्छा नहीं होगा। तो लोगों के बिहेवियर को इग्नोर करके अपने काम में अगर लगे रहेंगे तो दिन आपको सपोर्ट कर देगा, बहुत कुछ अच्छा कर देगा। कुछ क्रिएटिविटीज़ करना चाहते हैं, कुछ नई आइडियाज़ लाना चाहते हैं, कुछ नया थिंकिंग करना चाहते हैं, कुछ नया बनाना दिखाना चाहते हैं, तो वो करिए। ये दिन इस चीज़ में सपोर्ट कर रहा है। और रिलेशनशिप के मामले में दिन ओके ओके है, मतलब 50-50 है।
20 फरवरी को कुंभ राशि आप सफलता अर्जित करके ही मानेंगे, माइंडसेट आपका ऐसा होगा, बीच में पीछे नहीं हटेंगे, रुकना आपको पसंद नहीं आएगा। इमेज इससे आपकी और बढ़ जाएगी और आप जिस चीज़ पर टारगेट कर लेंगे या फोकस कर लेंगे उस चीज़ को हासिल जरूर कर लेंगे। ये दिन इस चीज़ में पूरा सपोर्टिव बना हुआ है और रिलेशनशिप के मामले में भी दिन अच्छा है। व्यापारिक उन्नति को दिखाता है। आर्थिक मामलों में ये दिन आपकी प्रगति को भी प्रदर्शित करता है। तो कुंभ राशि, ये था आपके लिए राशिफल 14 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का। अंतिम राशि लेते हैं मीन। <laughs> किसी ने एक दिन कमेंट किया था कि मीन के बाद आपने नहीं बताया कोई राशि। आ, मीन आखिरी राशि होती है, 12 राशियां होती हैं, तो अंतिम मीन है, ठीक है। तो कभी-कभी मीन वाले सोचते हैं कि यार हमारा नंबर आखिरी में आता है, तो टाइम स्टैम्प से मीन पर क्लिक करिए, सीधे मीन पर पहुंच जाएंगे, है ना। बहुत सारे लोग तो ऐसे ही करके आए हैं। चलिए, 14 फरवरी का जो दिन आपके लिए है टू वे सिचुएशंस में फेवर करता है, यानी द्विपक्षीय मामलों में सफलता दिखाता है। लेकिन द्विपक्षीय मामले जो आपके नियंत्रण में चल रहे हैं, सराउंडिंग चल रहे हैं, कोई दूर की कौड़ी है तो उसमें सफलता नहीं दिखाता भाई, ये ध्यान रखिएगा, नहीं तो सोचें वो वाला भी है ना, ऐसा नहीं है। जो आपके सराउंडिंग में आपके पास दो मामले हैं, उन दोनों में हैंडल करिए, चीज़ें आपके फेवर में जाएंगी। तीसरा जो दूर दिख रहा है उस पर फोकस मत करिए। रिलेशनशिप के मामले में दिन सपोर्टिव बना हुआ है। 15 फरवरी का दिन रिलेशनशिप के मामले में एक शक वाली स्थिति को ला सकता है किसी भी साइड से, और उसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी एक्चुअली, इसलिए ज़्यादा जस्टिफिकेशन नुकसानदेह होगा रिलेशनशिप के मामले में। लेकिन अगर आपने सचमुच शक करने वाला काम कर लिया है, ये उन लोगों के लिए था जिन्होंने कोई ऐसा काम किया नहीं है कि उनके ऊपर शक किया जाए और कर लिया गया तो उनको इग्नोर करना कि ठीक है यार तुमने शक किया है, तुम्हारा दिमाग अपने आप सही हो जाएगा, that's it, और एक्चुअली वो हो जाएगा। लेकिन अगर सचमुच आपने कोई ऐसा काम कर रखा है कि शक सही बनता है तो आपको बचाव की, सुरक्षा की ज़रूरत है। फिर रक्षा करिए, बचाव करिए, तर्क, आर्गुमेंट या जो भी प्रोपेगेंडा करना है वो, <laughs> वो करने की ज़रूरत पड़ेगी। और ट्रायंगुलर सिचुएशन में ये दिन आपको फेवर नहीं करता। आपके पार्टनर्स के साथ में या आपके कलीग्स के साथ में आपकी बहसबाजी हो सकती है, तो थोड़ा होशियार रहिएगा। 16 फरवरी का दिन आपको, देखिए दिन बढ़िया है, लेकिन इस दिन एक निर्णय लेने वाली स्थिति आ सकती है। थोड़ा लकीर से हटकर सोचने की कोशिश करिए, बने बनाए रूटीन से थोड़ा बाहर निकलिए। आपका एक पैटर्न होता है, हर इंसान एक पैटर्न में सोचता है, अपने पैटर्न में सोचिए, जो डिसीजन आपने लेना है उसे नोट कर लीजिए, फिर उस डिसीजन को थोड़ा सा बाय आउट करने की, पास आउट करने की कोशिश करिए कि इसके अलावा अगर कोई ऐसा पर्सन होता जिसका माइंडसेट मेरे माइंडसेट से थोड़ा वाइड होता, थोड़ा आगे का होता, तो वो क्या डिसीजन लेती या लेता। तो एक नया निर्णय आपको मिल जाएगा। फिर दोनों का कंपैरिजन कर लीजिए और आपको पता चल जाएगा करना क्या है। इस दिन आप किसी भी व्यक्ति को धोखा देने की कोशिश नहीं करेंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखना है, वरना आपका बड़ा नुकसान हो जाएगा। रिलेशनशिप के मामले में दिन सही है। 17 फरवरी का दिन उम्मीदों को जगाता भी है, मारता भी है, दोनों करता है। डिपेंड करता है कि उन उम्मीदों से आप क्या सीखते हैं या नहीं सीखते हैं।
कुछ इमेजिनेशंस ऐसी होती हैं जो बस इमेजिनेशन होती हैं, ख्याली पुलाव होते हैं, उन्हें कभी खाया नहीं जाता और उनको खाने के लिए आपको चम्मच की ज़रूरत पड़ेगी। तो ख्यालों में अगर पुलाव पकाया है तो ख्यालों में चम्मच की कल्पना भी करिए और उसको खा लीजिए। समझ गए होंगे बात को। दैट मीन्स अपने ख्यालों को, अपने सपनों को सच करने के लिए उन सपनों को सच कैसे करें इसका सपना भी देखिए। ठीक है, सपना ही तो देख रहे थे ना कि मेरा बड़ा सा एक बंगला बने न्यारा वाला सपना है, तो वो बंगला बड़े न्यारा वाला सपना सच कैसे होगा इसका भी सपना देखिए, तो आपको आइडियाज मिलेंगे। <laughs> और ये दिन 17 तारीख इसमें बहुत सपोर्ट कर रहा है। हालांकि रिलेशनशिप के मामले में दिन बहुत बढ़िया है। 18 फरवरी का दिन आपको थोड़ी संघर्षों में घेरेगा, लेकिन ये संघर्ष आपको आयाम देने के लिए है, आपको निखार देने के लिए है और सफलता आपकी है ये समझाने के लिए है। तो संघर्षों से भागिएगा मत 18 तारीख को। हालांकि रिलेशनशिप के मामले में बहुत बढ़िया दिन बना है। 19 फरवरी का दिन आपकी एनर्जी को और इन्हेंस और इंक्रीज करेगा। अगर आप कुछ असंभव करना चाहते हैं, कुछ ऐसा जो आपको लगता है कि अरे ये तो इम्पॉसिबल है, उसे भी करने की कोशिश करिए, काफ़ी हद तक सफलता मिलेगी। कम से कम पूरी ना सही 40% 50% मिले, वही बहुत मोटिवेशन होगा। ठीक है, 10 राक्षस मारने हैं, 5 को मारा तो सोचिए कितना मोटिवेशन आ जाएगा। <laughs> इस दिन आपके बिहेवियर में एक रूडनेस आ सकती है जो रिलेशनशिप में थोड़ी तलखी देगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आपको प्रभावित करके गलत रास्ते पर इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। तो जब दूसरे आपको प्रभावित कर रहे हो, इन्फ्लुएंस कर रहे हो, तो उनकी बातों में आने की कोशिश ना करके उनकी बातों के मर्म को, अर्थ को समझने का प्रयास करिएगा। अब बात अंतिम दिन 20 तारीख, ये आपके जीवन में एक नई ज्योति लेकर के आएगा और आपको सफलता की ओर आगे बढ़ने के लिए जस्टिफाइड वे दे देगा, एक न्याय संगत तर्क संगत मार्ग देगा और ये तर्क संगत मार्ग आपको पसंद आएगा। लेकिन खुद को आगे बढ़ाने से पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपने माइंडसेट से ओके रहें। ऐसा नहीं कि मन मार कर चलें कि अच्छा चलो ठीक है, अब ये रास्ता दिख रहा है तो इधर ही बढ़ जाए, नहीं, ऐसा नहीं है। आप वेरीफाई हो जाए कि हाँ इस रास्ते पर मुझे आगे जाना है तो आगे बढ़िए। जिस काम में आप अपने आप को फोकसली टारगेट कर लेंगे कि मुझे ये चीज़ करना है, उस चीज़ के प्रति एनर्जी बाउंडेशन होनी शुरू हो जाएगी, कंसंट्रेशन शुरू हो जाएगी। रिलेशनशिप के मामले में आप बड़े जजमेंटल रहेंगे इस दिन, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मीन राशि, ये था आपके लिए राशिफल और इसी के साथ अंतिम राशि मीन के साथ आज के राशिफल हुए समाप्त। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपने अनुभव अपने विचार कमेंट्स में लिखिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।